तुम्हारे आने के पहले बच्चे सो चुके रहेंगे। इस सेंटेंस की English जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों, ऐसे सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करने के लिए जो कार्य पहले होगा उसकी English पहले लिखते हैं और इस सेंटेंस में पहले बच्चे सो चुके रहेंगे, बच्चे सो चुके रहेंगे कि English पहले लिखेंगे, यानी कि ये future perfect tense का सेंटेंस है और ये futureperfect का अफर्मेटिव सेंटेंस है। पहले सब्जेक्ट लिखेंगे द चिल्ड्रेन, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब will have, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म और इस सेंटेंस का वर्ब है सो चुके रहेंगे, यानी कि सोना को English में स्लीप कहते हैं, स्लीप का थर्ड फॉर्म होता है स्लेप्ट, यानी कि the children will have slept हो जाएगा। उसके बाद पहले की मीनिंग लिखेंगे बिफोर, उसके बाद तुम्हारे आने के पहले यानी तुम्हारे आने की English आपको लिखना है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के नियम से, तो ये हो जाएगा you come, you come. तुम्हारे आने के पहले बच्चे सो चुके रहेंगे, इसकी English होती है the children will have slept before you come, the children will have slept before you come. दोस्तों, ऐसे और भी सेंटेंसेस का English translation देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं और यदि आप चैनल पर नए हैं तो रोज़ाना translation सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।